हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को cow milk kab se dena chahiye और cow milk देने के बाद अगर बच्चे को कब्ज़ हो जाता है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। कई बार बच्चे को लूज़ मोशन लग जाता है तो इस सभी चीज़ों में हमें क्या करना चाहिए जिससे बच्चे को cow milk धीरे धीरे सूट करने लगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बच्चे को cow milk आपको कब से देना है। तो जब बच्चा 1 साल का हो जाए तब आप बच्चे को cow milk देना शुरू करें। कई बार ऐसा भी होता है कि ब्रेस्ट मिल्क सही से नहीं बन रहा है, बच्चे का पेट नहीं भर रहा है, बच्चा 6 महीने से भी छोटा है तो बहुत सारे लोग cow milk दे देते हैं, लेकिन ऐसे में कई बार बच्चे का पेट बहुत ज़्यादा बिगड़ जाता है। तो इसके लिए आप डॉक्टर से सलाह लीजिए, डॉक्टर आपको जो सा फार्मूला मिल्क बताएं वो आप अपने बच्चे को दीजिए। आप 1 साल के अंदर के बच्चे को फार्मूला मिल्क दे सकते हैं ब्रेस्ट मिल्क की जगह पे, अगर सही से ब्रेस्ट मिल्क नहीं बन रहा है। उसके बाद 1 साल के बाद आप बच्चे को cow milk आप देना शुरू कर सकती हैं। और जब आप cow milk देना शुरू करें तो हो सकता है कि सभी बच्चों को नहीं, लेकिन कुछ बच्चों के साथ होता है कि उनको बहुत ज़्यादा कब्ज़ रहने लगता है या कई बच्चों को लूज़ मोशन लग जाता है। तो ऐसे में शुरुआत में आपको ये करना है कि cow milk, जैसे कि आधा लीटर आपने cow milk लिया तो उसमें आधा लीटर आप पानी मिला दें। ऐसा करने से वो थोड़ा पतला हो जाएगा, लेकिन इसमें ये भी ध्यान रखना है आपको कि आपको, आ, जो बच्चे को दूध आप पिलाती हैं उसको थोड़ा ज़्यादा ही पिलाना है, जिससे बच्चे के अंदर कैल्शियम प्रोटीन की कमी ना होने पाए, क्योंकि ये दूध फिर बहुत हल्का हो जाएगा तो जो बच्चा इसे पिएगा तो वो आसानी से डाइजेस्ट हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ें आपको ज़्यादा दिन नहीं करनी है, धीरे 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 इसको आपको पानी को कम करते जाना है। और जैसे कि 1-2 महीने के अंदर आपको ये चीज़ कर लेनी है कि धीरे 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 पानी कम करती जाएं और उसके बाद आप सिर्फ cow milk बच्चे को दें। तो शुरुआत में ऐसा करने से जिन बच्चों को नहीं सूट करता है उन बच्चों को भी सूट करने लगता है। और जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा कब्ज़ रहता है cow milk देने से, उनके लिए आप ये करें कि जब आप cow milk को थोड़ा सा पानी आपने मिलाया और बॉयल करने के लिए रखा तो उसमें आप 5 से 6 मुनक्का डाल दें। मुनक्का डालने से जब बच्चा वो दूध पिएगा तो उसको कब्ज़ नहीं होगा, उसका पेट अच्छे से साफ़ हो जाएगा। ये सब चीज़ें आप करेंगी तो इससे बच्चे को cow milk बहुत जल्दी डाइजेस्ट होने लगता है, सही से बहुत जल्दी सूट करने लगता है। और अगर बच्चे को लूज़ मोशन भी होता है तब भी आप जब पानी मिला के देंगी तो बच्चा उसे आसानी से डाइजेस्ट कर लेगा। लेकिन बस ये आपको ध्यान रखना है कि आपको ये नहीं कि आप हमेशा इस तरह से करें, वरना फिर सही से बच्चे को न्यूट्रिशन नहीं पहुंचेंगे। और बच्चा 1 साल का हो जाएगा तो बच्चा सॉलिड फूड भी खाने लगता है, तो आप उसमें भी बच्चे को अच्छी न्यूट्रिशन वाली चीज़ें देंगी तो फिर बच्चे को न्यूट्रिशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आप तक ज़रूर पहुँचे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।